लेकिन कॉंग्रेस को तकलीब होती है कि मोदी ये सब काम क्यों कर रहा है साथियों सातारा ने बाबा साब आम बेड़ कर महत्मा फुले और सावीत रिवाई फुले के सामाजिक न्याय को गड़ने में बड़ा योगदान दिया है एंडिये सरकार ने दस वर्थों में इसी प्रेणा को सुषासन का अधार बनाया है आप देखिए कॉंग्रेस दे सब्तर साल में से साट साल देश पर शासन किया लेकिन बाबा साब आम बेड़ का सम्विदान जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होता था तीन सो सत्तर की दिवार बनाई हुई थी आपके आशिरवाद से आपके सेवक मोदी ने आर्टिकल 370 को द्वस्त कर दिया कब्रिस्तान में गाड दिया मोदी ने आर्टिकल 370 हटाया आप मुझे पताइए आपको गर्व होता है कि नहीं होता है आपको गर्व होता है कि नहीं होता है तिन सो सत्तर हटा करके देश की सान बड़ी कि नहीं बड़ी देश की एकता को ताकत मिली कि नहीं मिली ये गारंटी मोदी ने आपको दी थी और मोदी ने वो गारंटी पूरी कर दी अब जम्मू कश्मीर में मैं जरा जो लोग आरक्षन के नाम पर जूट बोल बोल करके हमारे देश के लोगों को गुम्रा करने में लगे है मैं जरा चूबने वाला एक सवाल उनको पूछना चाहता हूँ इतने आरक्षन के गीत गारे हो क्या जम्मू कश्मीर में रहने वाले आदिवासी जम्मू कश्मीर रहने वाले दलीत क्या वो आरक्षन के हकदार थेग नहीं से जब देश के दलितों को आरक्षन मिल सकता है देश के आदिवासियों को आरक्षन मिल सकता है तो जम्मु कश्वीर में मेरे दलित भाई बैनों को मेरे आदिवासि भाई बैनों को आरक्षन से बंची क्यों रखा गया संभिधान वहां पर लागू को ने किया क्योंकि बोर्ट बेंक की राजनिती आप पर हावी रही है भाई यो बेहनों 370 हटा कर बाबा साब आम बेड़ करके संभिधान को जम्मु कश्बीर में भी लागू कर दिया बहां मेरे दलीज भाई बेनों को आरक्षण का अधिकार मिला आदिवासी भाई बेनों का आरक्षण का अधिकार मिला ओबीसी भाई बेनों का अधरक्षण का अधिकार मिला वो हक मिल रहा है जिंदुस्तान के हर महिलाओं को मिल रहा है वो आज जम्मु कश्मिर में आज जादी के ते सालों के बाद मिल रहा है बाई और बैनों हमारी सरकार में ही मेरे देश वासियों को मुप्त राशन, मुप्त इलाज, पक्का घर, बिजिली, पानी, अंगिनित सुभिदाएं आखरी वेक्ती तक पहुँचाने के लिए मोदी ने अपना पल पल खपाया है और ये लाब पाने वालों में जादार कतर कौन लोग है? कौन लोग ते जो इन चीजों से वंचित ते? इन सारे लाब को पाने वाले सबसे जादा मेरे दलीट भाई बेहन है, मेरे आदिवासी भाई बेहन है, मेरे ओबी सी पिसेड़े परिवार है अब बीजेपी एंडिये की सरकार इन्हें प्रात्फिक्ता दे कर काम कर रही है साथ यो हमारी सरकार नहीं आरक्षन जो पोलिटिकल आरक्षन की बबत्ता है पहले जब अटल जी की सरकार थी, तब उसका कारकाल बढ़ा दिया था और जब मोदी को अपने अउसर दिया, मोदी ने फुर उसकारकाल को बढ़ा दिया, ये हमारा कमिट्मेंट है हमने OBC कमिशन को सम्वेधानिक दर्जा दिया लेकिन कॉंग्रेस के इरादे क्या है? ये हमने करना टका में देखा है क्या कर रहे है चत्रपती सीवाई जी महाराज की दर्ती से में आपको जगाने आया हूँ भाईयो ये क्या खेल कर रहे है जरा चोग जाएंगे आप सुन करके भारत का समिधान दर्म के आधार पर आरक्षन की मनाई करता है बाबा साब आम बेड कर धर्म के आधार पर आरक्षन की मनाई करते हैं लेकिन उन्होंने क्या क्या? करना टका में OBC को जो आरक्षन मिला हुआ है 27% उन्होंने रातो रात सभी मुसल्मानों को OBC गोशिप कर दिया एक फत्वा निकाल दिया कागेज पर ठप्पा मार दिया और रातो रात OBC के हग के जो 27% आरक्षन था उसमसे डाका डाला और अधिक्तम उन्ही को दे दिया अब कॉंग्रेस सम्मिधान बदलकार यही फॉर्मूला पूरे देश में लागू करना चाहती है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गाड़ी वाले कान खोल करके सुन लीजिए जब तक मोदी जिन्दा है जब तक जन्ता जनारण का मुझ पर आतिरवाद है दर्म के नाम पर आरक्षन लाने की आपकी कोशिद सम्विधान को बदलने की आपकी कोशिद मेरे जिन्दा रहते आप नहीं कर पाओगे लिखके रखना साथियों यह 21 सदी टेक्नोलोजी डिवन सदी है और मैं स्वयम भी टेक्नोलोजी का बहुत बड़ा समर्थक रहा हूँ मैंने सोचल मिडिया का उप्योग हमेशा जन्ता जनारण से जूड़ने के लिए किया है आपकी इच्छाओं आकांशाओं को जानने के लिए किया है आप तक सरकार का कोई कारकम पहुंच रहा है या नहीं उसमें सुदार की गुंजाइद क्या है ऐसी फिड़बेक के लिए मैंने सोचल मिडिया का उप्योग किया है लेकिन ताजा अगटनाएं परिशान करने वाली है लोग तंत्र पेमी हर व्यक्ति को सर्मशार करने वाली है जो लोग बाजपा से, NDA से, मुद्दों के अधार पर, सच्चाई के अधार पर, अपने कारे के अधार पर आमने सामने राजनिश्विक लड़ाई नहीं लड़ पा रहे हैं वो अब सोचल मिडिया पर ठेक विडियो फ्याला रहे हैं हमारी पांटी के अलग अलग नेताओं के आवाज में artificial intelligence का उप्योग करके कभी मेरी आवाज, कभी हमारे अमिद भाई की आवाज, कभी हमारे नड़ा जी की आवाज, कभी हमारे मुख्यमंत्रियों की आवाज और जो कभी हमने सोचा भी ना हो ऐसे बात के हमारे मुँम में रख करके आग लगाने की कोशिज कर रहे है ऐसी खबरों से ऐसे वीडियों से समाज के अंदर तनाव पैदा करने का शडियंत्र चल रहा है देश में अगर शांती पुर्ण चुनाव चलते रहे तो इनके इरादे कभी भी सफल नहीं हो सकते और इसलिए आने वाले एक महने के अंदर अंदर देश में कोई बड़ी हरकते करने का इनका इरादा है और मैं मैं एक बड़ी गंबीर तासिन पारोप लगा रहा हूँ सामाजिक तनाव पैदा करके अन्होनी गटनाए गटे इसके खेल खेले जा रहे हैं और इसलिए मैं शत्रपदी सिवाजी महराज के सातारा की पवित्र धर्ती से देश वास्यों को कहना चाहता हूँ मिडिया के मेरे साथ्यों को कहना चाहता हूँ कि लोक्तंत्र की भलाई के लिए देश में सुक्षांती के लिए देश की एकतवा के लिए किरपा करके जो भी फेक वीडियो निकलते हैं उनको हम एक्सपोज करें ऐसे कोई भी वीडियो कोई भी तस्वीर आपके वोर्ट से पर आएं तो किसी सोशल मीडिया पर दिखे तो मेरा रिक्विस्ट है पुलिस को जानकरी दे उसको फॉरवर्ड करने से पहले सोचिए कहीं वो आपका भी नुक्षान कर देगी क्योंकि कानुन बहुत कड़क है और मैं ही चाहता हूं कि निर्दोस नागरिक इसके शिकार हो जाए और इसलिए यह फेक वीडियो इन सबसे हमारे समाथ को बचाना हमारा दाइक को है और ऐसे लोकों के विरुद मैं इलेक्शन कमिशन से भी विशेश रुप से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप उनके और के कठोर कारिवाई करने के लिए कदम बढ़ाये हैं सरकार पुरी तरह सच्चाई के साथ रहेगी यह मैं देश स्वास्चों को विश्वात दिलाता हूँ साथियों हमार यहां कॉंग्रेस ने स्वास्ट सेवाओं का यह हाल बना रखा था कि जिसको बिमारी हो जाती थी वो बदहाली तक पहुँच जाता था बिमारी को बदकिश्पती मानने के अलवा कोई विकल्प बचाई नहीं था गर में किसी को गंबीरी बिमारी हो जाती थी तो इलाज में खेत खल्यान तक बिग जाते थे महिलाओं के गहने बिग जाते थे कई कई सो किलोबेटर दूर जाना पड़ता था तब जाकर के कोई एक अस्पतान मिलता था ये हालत बना रखी थी साट-सतर साल के कॉंग्रेस के शासन ने लेकिन मोदी ने स्वास्त सेवाओं से जुड़ी परिशानियों को भाग्य के नाम पर नहीं छोड़ा मोदी ने हर देश वाजी को बहतर स्वास्त सेवाओं देने का संकल्प लिया हमने देश में 20 से ज़्यादा नए एंस बनाए बहतर स्वास्त सेवाओं का विश्तार करने के लिए हमने बड़ी संख्या में मेडिकल कॉलेज खोले 2014 में देश में करीब 50,000 MBBS की सीटे थी 50,000 डॉक्टर निकलते थे आज हर साल एक लाग से ज़्यादा MBBS डॉक्टर स्पर्द करके निकल रहे है ये डॉक्टर छोटे सहरो ग्रामी लिलाकव में भी ईलाज का बड़ा माध्यम बन रहे है आज़्यमान आरों के मंदिरों के गेरिये आज गाउम गाउम में स्वात्त सिवाओं का विस्तार हो रहा है यहाँ सातारा में लगबग चार सो से ज़्यादा आईशमान आरों के मंदिर बने है अस्पतालों के बहतर नेटवर्क के अलावा गरीब और इलाज का बोज ना आए उन पर मुसिबतें न जेली पड़े यह मोधी ने इसकी गारंटी दी यहाँ सातारा में पंदरा से ज़्यादा जन अउसजी केंद्रों पर 80% डिसकाउंट से दवाईयां मिल रही है जो दवाई 100 रुपे की किमत है वो सिर्फ 20 रुपे में मिलती है आज करोडों लोगों के पास 5 लाख रुपे मुप्त इलाज का आउशमान कार्ड है और मैंने एक और गरंटी दी है आप गरगर तक पहुँचाना किसी भी परिवार में किसी भी जाती वर्ग विशेज कोई भी परिवार आपके घर में 70 साल की उपर के कोई जो भी व्यक्ति होंगे अब उनकी बिमारी का खर्चा जो आपको करना पड़ता है अब वो खर्चा आपको नहीं करना पड़ेगा या आपका बेटा मोदी करेगा याने कोई गरीब हो मद्यम वर्थे हो या उत्य वर्थे हो अगर 70 वर्थे उपर का है तो आईश्मान योजरा के दाइरे में आएगा और उसको लाब में लगा भाई और बैनो सत्ता को अपने खांदानी जागीर समझने वाले आपकी इस तकलिफ को कभी नहीं समझ सकते ये चिंता वही कर सकता है जो आपके बीच रहा हो जिसने आपकी तकलिफों को देखा हो जिसने आपकी तकलिफों को जीया हो साथ क्यों कॉंग्रेस सरकार का रवया गरीबों को लेकर क्या होता था इसका अंदाजा आप उनकी नीतियों से लगा सकते हैं आज हमारी सरकार 80 करोड जरुरत मंदों को हर मैने मुपता नाज देती है और जब से कोरोना आया तब से चालू किया और आने वाले पांच साल की भी गारेटी दी है एक भी नाय पैसा लिए बिना मुपता नाज देते हैं लेकिन जब कॉंग्रेस की सरकार थी तब लाखो टन अनाज सरकार के गोदामों में सरता था पानी में बिकता था और कॉंग्रेस सरकार उसे गरीबों को देने को तयार नहीं थी मना कर दिया था इतना ही नहीं सुप्रिम कौट ने कहा था सुप्रिम कौट ने हस्तक्षेप किया था और सुप्रेम कोट ने कहा था कि कॉंग्रेस सरकार अनाज गरीबों में बाटे लेकिन तब कॉंग्रेस सरकार के पुदान मंत्री डॉक्टर मनमोन सीजी ने क्या कहा आपको सुन करके चौग जाएंगे उन्होंने कहा था कि सुप्रेम कोट इस मामले में दखल न दे यानि अनाज सड़ता है तो सड़े गरीब भुग से मरता है तो मरे लेकिन कॉंग्रेस सरकार गरीबों को अनाज देने को तैयार नहीं थी ये कॉंग्रेस की असम्वेजन सिल्ता थी और इसले ही आज जब मैं अच्छी करोड जरुरत बंदों को मुप्त राशन दे रहा हूं तो कॉंग्रेस को सबसे जादा दिक्कत होती है भाई और बहनों तुष्टी करण के आगे गुटने टेट चुकी कॉंग्रेस ने एक और बड़ी गोशना खतरनाथ गोशना की है यह कॉंग्रेस कह रही है आपके खेट आपके घर आपके परिवार में माता और बहनों के गहरे उनके मंगल सुत्रा कॉंग्रेस कहती है अब एक्सरे करेंगे एक्सरे आपके लॉकर में क्या पड़ा है, एक्स दे करके देखेंगे, आपके घर में क्या पड़ा है, एक्स दे करके देखेंगे, याने गर गर छापा मारी करेंगे, और आपकी संपती जब तक करेगी है, एक लिमिट से उपर आपको जो भी है, उसको लूटने का कॉंग्रेस सरकार राजा रखती है और उनकी जो खासम खास वोट बेंग है ना उनको मजबूत करने के लिए उनको बाड़ देंगे मैं जड़ा साता रखे भाई बेनों को पूछना चाहता हूं क्या आप ऐसा होने देंगे क्या आपको इस प्रकार की नीतिया मंजूर है ऐसा सोचने वाले लोग देश की राज में होने चाहिए मोदी का प्रयास है कि देश में हर बहन के नाम पर कोई न कोई प्रॉपर्टी हो इसलिए गर बेहनों के नाम पर दिये जा रहे है जन जन खातों से करोड़ों बेहनों को पहली बार बैंक खाते खुले अब बीजेभी सरकार उत्में सीधा पैसा डालती है मोदी अपनी बहनों को ड्रोन पाइलोट बनाने में जुटा है मोजी ने तीन करोड बैनों को लगपती दिदई बनाने की गारंटी दी है लेकिन कॉंग्रेस के साजादी की चली तो कॉंग्रेस माता और बैनों की ख़वाई उनके गहनों को भी नहीं छोड़ेगे साथ क्यों मोजी का संकल्प हर बहन के घर तक और हर किसान के खेच तक पानी पहुचाने का है लक्ष्वन राविय नामदाव लिप्ट इरिगेशन स्कीम हो तराली प्रोजेक्ट हो टेम्बू लिप्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट हो बांग इरिगेशन प्रोजेक्ट हो ऐसी हर सिंचाई परियोजना महयूती सरकार की प्रास्पिक्ता को दिखाते हैं आने वाले पांच साल में ऐसे अनेक सीचाई प्रोजेक्ट हम पर पुरा करेंगे साथ्यों हम खेती में सहकारिता का व्यापक विस्तार कर रहे हैं इसलिए पहली बार अलग सहकारिता मंत्राले बनाया गया है हमारी सरकार ने गन्ने के एफारपी में रिकॉर्ड वृद्धी की पहली बार शक्कर के एमेस्पि तैक की हमारी सरकार इसे नौल पर इतना जोर दे रही है इसका सिधाला गन्ना किसानों को हो रहा है पी-म किसान सम्मान निजे के करीब पंदरा सो करोड रुपिये यहां सातारा जिले के मेरे किसान भाईयों के खाते में जमा हुए है साथ कि बीजे पी अपनी विरासत को भी सान से आगे बढ़ाने में जूटी है इसलिए जो हमारे किले हैं उनको भी सजा या सम्मारा जा रहा है यहां कनेक्टिविटी पर बहुत काम हो रहा है हम यहाँ जो हमारे आस्ता के सान है जो दरोरे हैं वह आना जाना आसाम बना रहें मेरा आप से आगर हैं साथ मई को हत्भूहर बूद पर कमल खिलाना चाहिए बारी मतदान होना चाहिए और आपको मैं गारंटी देता हूँ आपका सपना यह मेरा संकल्प है और आपका सपना पुरा करने के लिए मेरा बीजन भी है और जीवन भी उसी के लिए है ट्वेंटी फोर बाई सेवन ट्वेंटी फोर्टी सेवन इस मंत्र को ले करके मैं काम कर रहा हूँ आप गर-गर जाईए मद्दान के लोगों को प्रेडित के लिए जादा से जादा पोलिंग बूत पर जादा से जादा बोटिंग पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़ने के लिए गर्मी कितनी ही क्यों न हो देश के लिए हम समय निकालें मतदान अवश्य करे क्या आप मतदान बढ़ाएंगे गर-गर जाएंगे पोलिंग बूत जीतेंगे अच्छा मेरा एक काम और करेंगे मेरा एक परसनल काम करेंगे आप जरा हाथ उपर करके बताएं तो मैं मानू करेंगे करेंगे अच्छा गर-गर जाएगा और कहिएगा कि मोदी जी सातारा आये थे और परिवार के सब को नमस्कार कहा है मेरा नमस्कार पहुंचा देंगे हर पिरव्यार मेरा नमस्कार पहुंचा देंगे वोले भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद कर दर के साथ मैं आपको बिंती करती हूं कि आप हमें संबोधित करें इस मुल्क के सराथ को कोई छो नहीं सकते कर दो करें हुस्टतर दे कर दर कमπως बिंस ओभें कि दॉलो नहीं करें यो सब्दान के साथ के अन्यवाद कर दो दित कि 3b 2 झाल झाल